दोस्तों मैं तमन्ना एक बर फिर से आपका स्वागत करती हूं के credit में और आज एक बर फिर से आपके सामने हाजिर हुई हूई हूँ एक और नए business idea के साथ आप जिस business idea को हम लेकर आपके सामने आए हैं उसका समझ लीचे कि उसका growth जो है वो बहुत जादा है लेकिन हाँ क्योंकि lockdown था तो तमाम colleges, schools, offices सब बन थे तो थोड़ा नुकसान उठाना पड़ा है लेकिन हाँ ये जो business है ये 12 महीने चलने वाला है मैं बात कर रही हूँ स्टेशनरी के business की हाला कि स्टेशनरी का business कई तरह का होता है कई स्टेशनरी की business है थे होते हैं जिसमें सिरफ और सिरफ आप schools की चीज़े रखते हैं जैसे copy, pen और जो बच्चे classes की books होती हैं वो books आप रखते हैं इसके अलावा कुछ स्टेशनरी की shops में आप जाते हैं वहां पर photo set की भी सुविधा होती है आप mail कर सकते हैं net की सुविधा वहां दी गई होती है ताकि आप cyber में जाके अपना mail वगेरा चेक कर सकें इसके लबा कुछ shops में आप जाते होंगे जहां पर और कहीं तरह की सुविधा होती है यानि कि यह स्टेशनरी का business जो है वो एक तरह का नहीं है अलग तरह का है और आपको decide करना है कि आप कितना पैसा invest करके कौन सा business चला सकते हैं और आगे बढ़ा सकते हैं और बाकी जितने भी प्रामर्श हैं उसके लिए हम आपके साथ हैं तो आज हम यहीं बात करेंगे और सब पहलों को समझने की कोशि रहेगी और किस लेवल से आप यह business शुरू कर सकते हैं तमाम चीज़े चानने के लिए हमारा साथ बने रहेगा सब्सक्राइब कीज़ेगा हमारा चानल और वीडियो कौन तक देखिएगा और समझने की कोशिश केज़ेगा कि किस तरह से आप एक स्टार्ट अप दे सकते है इस business को वीडियो पसंद आए तो लाइक कीज़ेगा और साथ ही साथ हमें बताईएगा कमेंट सेक्शन में लिए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और बेल आइकॉन का बटन जरूर दवाईएगा ऐसे देखा जाए तो स्टेशनरी की दुकान खोलना आसान प्रक्रिया है लेकिन यदि कोई कमपनी उदमी से अपने ओफिस के लिए स्टेशनरी आइटम्स खरीदना चाहती है तो ऐसे में आपको अपनी दुकान का टेक्स रिजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा क्योंकि कोई भी कमपनी ऐसी जगा से सामान नहीं खरीदती है जिसमें टेक्स बिल्ड के स्टेशनरी आइटम्स नहीं बेचे जाते हैं टेक्स रिजिस्ट्रेशन करवाने से आप आसानी से हर एक के साथ बिजनस कर सकते हैं इस बिजनस को करने से पहले जान लीजिए कि स्टेशनरी की शौप किसे कहते हैं और ये कितने प्रकार की होती है जिसे आपको बिजनस को समझने में आसानी होगी स्टेशनरी की दुकान किसे कहते हैं ऐसी दुकान जहां पढ़ने लिखने और कार्याले से जुड़े सामान मिलते हैं साथी जहां क्राफ्ट, स्कूल, प्रोजेक्ट से जुड़ी सामगरी मिलती है जैसे पैन, पैंसे, लिफाफे, बुक्स, स्केल, कलर, नोटपैट्स, आदी, अन्यम सामान मिलते हैं स्टेशनरी की दुकान खोलने से पहले जालने की स्टेशनरी की शॉप तीन प्रकार की होती है आप कौन सी स्टेशनरी की शॉप खोलना चाहते हैं इसे समझिए और फैसला लीजिए सामान स्टेशनरी, प्रिंटिंग स्टेशनरी, कम्प्यूटर स्टेशनरी सामान्य स्टेशनरी ऐसी स्टेशनरी की दुकान जहां pen, pencil, eraser, shopner आधी तरह की सामान मिलते हैं, यानि कि ऐसी दुकान जहां school, college और office से जुड़ी हार सामान्य और चोटी से बड़ी हर आवश्चिक चीज़ें उपलब्ध होती हैं प्रिंटिंग स्टेशनरी ऐसी स्टेशनरी जहां प्रिंटिंग से जुड़ी आवश्चिक चीज़ें भी मिलती हैं जैसे कि printer, cartridge, printer, ink, paper rim, bond paper आदी Computer Stationery, एक ऐसी Stationery जहां Computer में यूज आने वाली हर अवश्चिक वस्तों उपलब्ध होती हैं जैसे की CD, DVD, Pen Drive, Mousepad, आदी चली जानते हैं आप Stationery की दुकान कैसे खोल सकते हैं Business का Model तयार करें Business को शुरू करने से पहले अवश्चिक है कि आप Business Model तयार कर लें जिसे आपको पता है कि आप किस तरह का Business शुरू कर रहे हैं अपनी Business की योजना बनाए जैसे की budget कितना होगा, खर्च कहां कहां करना है, market strategy क्या होगी Business कितने छोटे और बड़े स्तर पर होगा, दुकान में क्या क्या सामान रखना है, माल कहां से उठाना है, target users क्या होगे, किस तरह की stationary होगी आदी जब एक बार आप अपने Business की planning कर लेंगे, तो आपको आसानी होगी Business को समझने में और Business को करने में क्योंकि अब आपको पता होगा कि आपकी Business का मूटीव क्या है, सही जगा का चैन करें, book or stationally की दुकान खोलते समय आपको इस बात का ध्यान रखना है कि यदि दुकान किसी school, college, institute और दफ्तरों के आस पास हो, तो ग्राकों की अधिक संक्या आपको मिल सकती है, इससे आपको सामाने ग्राकों के साथ साथ कॉर्परेट ग्राक भी चुड़ सकते हैं, इसके अलाव स्टोर किसी मुख्य मार्केट या मभीड भाड़ वाली जगा पर हो, जिसके लोगों की नजर पढ़ती रहे, और अपनी जरूरतों का सामान लेने के लिए वो आपकी शौप पर आ सके यदि किसी बस्ती में भी आपकी दुकान होती है, तो भी आपकी दुकान काफी चलेगी आप इस स्टोर को अपने घर पर भी शुरू कर सकते हैं अगर आपका घर किसी रोट के किनारे है एक ऐसी जगा जहाँ जहाँ आपका स्टोर चलने की संभावना है तो आप अपने घर से भी स्टोर को शुरू कर सकते हैं इसके लिए अवश्यक है कि आपके घर में बाहर की तरह शॉप हो। स्टेशनरी और बुक स्टोर खोड़ने के लिए नियूनतम 400 वर्ग मीटर की शॉप अवश्यक है जिसे आप अपनी दुकान का सारा सामान आसानी से मैनेज कर सकें। यदि आप बड़ी स्तर पर अपना बि किसी भी स्टेशनरी के लिए इंटीरी डिजाइन महत्वपूर्ण होता है। इसलिए जब भी आप फरनीचर बनवाएं तो इस बात का ख्याल रखें कि फरनीचर डिजाइन आपकी जरूरतों को पूरा करता हो। जो आपके दुकान के सामान को सही से समेठता हो और दरशात होगी। यदि आप दुकान किराय पर ले रहे हैं तो दुकान खोलने से पहले दुकान के मालिक से रेंट एग्रिमेंट लें क्यूंकि बिजनस के नाम से बैंक खाता और टेक्स पंजीकरन में आपकी दुकान का एड्रेस प्रूफ उप्योगी होगा। स्थानी नगर निग उप्स and Establishment Act के अंतरगत अपनी दुकान का पंजीकरन करवाना होगा। साथी अक्ट के अंतरगत आने वाली सबे नियमों का पालन करना होगा। इस नियम के अंतरगत मुख्य रूप से आपके इवं करमचारियों के काम करने के दिन चुटिया और काम करने की समय सिमा शुक काूलाने और पूरिश दोनो के नियम बनाए जाते हैं स्टेशनरी कि शौप के लिए आवश्यक क दस्तावेज लाइसन्स और पंजीकरनि के लिए आपके पास कुछ आवश्यकष्य का वुना अनिवारे है जैसे कि पांकर्ड आधार कर्ड भैक सम्बंदे दस्तावेस, बैंक अकाउंट, जिस जगा पर दुकान है, उस जमीन के दस्तावेस, दुकान और जमीन के मालिक के साथ किया हुआ समझोता पत्र आदी. स्टेशनरी शॉप पर रखें हर सामान स्टेशनरी शॉप में विशेश रूप से पैन, किताबे, नोटबुक्स, स्टेपलर, क्यालकुलेटर, पैंसिल एवं पढ़ाई में उप्योगी सामगरी को ही बीचा जाता है, लेकिन आप स्टेशनरी दुकान रखने वाले लोग ग्रीटिंग कार्ट, शादी के कार्ड एव से उठाए माल, स्टेशनरी में बेचे जाने वाला सामान आप ऑनलाइन और ओफलाइन दोनों जगा से खरीद सकते हैं, यदि आप होलसेल में खरीदारी करना चाहते हैं, तो आपको अधिकलाप होगा, आप जाहें तो किसी कमपनी से सिधे तोर पर पैंट, पैंसिल और कॉ ना होगा, जो सीधे आपकी शौप पर आकर माल दे सकें और वो भी सही दाम में। प्रडक्स में लिखा है, उसी के हिसाब से माल बेचना होगा, क्योंकि दुकानदारों का मार्जिन पहले से प्रडक्स के साथ ही आता है, यदि आप अनब्रैंडिट आइटम्स बेच रहे हैं, तो आपको 50-55 प्रतिश्यत तक आसानी से प्रॉफिट होगा, इसलिए प्रॉब मार्केटिंग करें, मार्केटिंग करने के लिए आप प्रॉफिलिट सब्वाएं, हफ़ते में या महीने में अपने गाउण शहर कस्बे के निूस पेपर घरों में डालने वालों के साथ डील करके आप न्यूस पेपर की कॉप्र के साथ पैप्र हैं, länger इनन की आदी अपनी दुकान पर डिसकाउंट जैसा ओफर दें आप चाहें तो अपनी शॉप को ऑनलाइन भी ले जा सकते हैं जासे लोग आपकी शॉप से ओडर कर सकें दुकान का मैनेजमेंट कैसे करें दुकान में कितने घंटे किस दिन काम करना है इसके लिए एक शीट बनाए औ से की आज इतने बजे इतना काम करना है हर दिन कौन सा सामान सबसे अधिक विका और कौन सा सबसे कम इसका लेखा जोखा तयार करें इससे आपको अंदाजार होगा कि मार्केट में किस चीज की अधिक टिमांट है तो आप आने वाले महीनों के लिए पहले से प्लानिंग कर पाएंगे हर दिन कितने घंटे दुकान खोनने से कितना सामान विका और हर दिन कितनी कमाई हुई उस कमाई में कितनी बच्चत हुई इसका लेखा जोखा तयार करें जिससे आपको अपने दुकान के बारे में प्रती दिन हिसाब किताब करने में असानी होगी हर सामान का ए पेमेंट कर्वाने के सादन तयार करने होंगे जैसी की गूगल पे फोन पे भीम पे टीयार करनी होगी जिससे कैश के अलावा भी लोग आपके यहां से खरीदारी कर सकें यदि आपके पास दो तीन या इससे जादा का स्टाफ है तो आप उनको मैनेज करने के लिए उके स्ट स्टाफ चाहर वे help का सच्चाहर कर सकते हैं इस app के माध्यम से आप अपने स्टाफ में मौजूद प्रतेकस सदस्ये की काम को उनकी चुटियों को उनकी सालरी क 창 किया है ओ संद नहीं कि इन आप इसको एक ट्रॉय दे सकते हैं और मन लगा के काम कीजिए हर बिजनस चल सकता है सिरफ इरादे नेक होने चाहिए और मेहनत लगती है और पेशेंस बहुत ज़रूरी है यह मैं बात बार-बार कहती हूं हार नहीं मानने है किसी चीज़ को अगर आपने शुरू किया तो उस